नमस्कार दोस्तों, क्लास 7 त महाराष्ट स्टेट बॉर्ड मैथेमैटिक्स Chapter Number 5 Operations on Rational Numbers अब जो next point है, वो है decimal form of rational numbers तो decimal form में rational numbers को हम Convert कर सकते हैं by dividing numerator by denominator numerator, numerator को denominator से divide करके, हम decimal form में किसी भी rational number को convert कर सकते हैं, एक हम example यहाँ पे लेंगे, suppose 2 by 3 यह rational number है तो numerator को denominator से divide करिए, 2 को 3 से divide करना है, तो 3 से 2 को divide नहीं होगा, तो यहाँ पे 0 लेकर हमें point देना है और उसके बदले में यहाँ पे 0 लेना है, तो 3 सिखजा 18 फिर हमें इनका subtraction करना है 20 divided by 18 तो subtraction होगा 2 अब जब हमने एक बार decimal point दे दिया है तो फिर उसके बाद हम यहाँ पे एक 0 ले सकते हैं सिर्फ एक 0 लेना है मतलब यहाँ पे decimal point होता है 20 के बाद, और यहाँ पे आगे 0 ही होते हैं तो एक बार हम 0 ले सकते हैं तो 3 से फिर यहाँ का number नेचे लेने के बाद 3 से डियाइड करना है तो 3 सिखजा 18 फिर से subtraction होगा remainder 2, देखें यहाँ पे 2 जैसे आया यहाँ पे 2 आया, तो यहाँ पे 2 और next 2, 2, 2 आता रहेगा तो इसका जो answer है वो 0.66666 infinity तक 66 हमें मिल जाएगा तो यहाँ पे 0.6 के उपर यहाँ पे dot लिखना है तो इसका मतलब होता है 0.6 bar या तो ऐसे भी लिख सकते हैं 6 bar इसका मतलब होता है कि answer जोगा वो 0.666 up to infinity होगा तो जितने भी नंबर्स यहाँ पे repeat हो रहे हैं उनके उपर हमें बार लिखना है तो practice set 24 तो practice set शुरू करने से पहले आप सभी का अनुरोद है कि चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक और शेयर करें और बेल आइकान प्रेस करें जिससे की आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन्स मिल जाएं अब write the numbers in decimal form यह question है तो हमें decimal form में rational numbers को लिखना है तो 13 numerator को denominator से डिवाड करें 4th result 12 subtraction होगा 13 minus 12 1 अब आगे digit नहीं है तो हमें यहाँ पे decimal point देकर एक 0 हमें लेना होता है और 4 से फिर डिवाड करना होगा 4, 2 is a 8 10 minus 8, 2 अब जब हमने एक बार decimal point दे दिया है digit भी कतम हो चुके हैं आगे के तो 1, 0 हम यहाँ पे ले सकते हैं फिर 4 से 20 को डिवाड करें या फिर हमें repeating digits जब तक नहीं मिलते तब तक हमें डिवाड करना है तो 4 से हम अगर डिवाड करें तो यहाँ पे remainder 0 आ गया तो 13 by 4 का decimal form जो होगा वो 3.25 यह होगा तो next question है minus 7 by 8 तो minus 7 by 8 में हमें numerator को denominator से डिवाड करना है तो numerator में देखें negative number है तो कोई बात नहीं जो answer होगा उसे हमें minus 7 लिखना है minus divided by plus minus और numerator को denominator से डिवाड करना है तो 7 को 8 से डिवाड करना है तो 8 greater है 7 से तो 8 से 7 को डिवाड नहीं होगा तो 0 लेकर यहाँ पे point देना है और उसके बदले में यहाँ पर एक जिरू लेना है फिर 8 से 70 को डिएड करना है तो 8 एड़ जा 64 फिर सब्टार्ट करिए 70 मैनिस 64 तो यह वोगा 6 अब decimal point हमने दे दिया है तो हम एक जिरू यहाँ पर ले सकते हैं फिर 8 से 60 को डिएड करना है 8 सेवन जा करेट करिए 60 मैनिस 56 फिर एक जिरू हम ले सकते हैं फिर डिएड करना है 8 फाइड करना है 8 फाइड करना है 40 अब 40 मैनिस 40 रिमेंडर 0 आ गया तो जो अंसर होगा minus 7 by 8 is equal to minus 0.875 अब जो थर्ड क्वेशन है वो है 7 इंटिजर 3 by 5 तो पहले हमें इसे improper fraction में convert करना है देखें दो method से हम इसे solve कर सकते हैं 7 इंटिजर तो यहां पे आही गया है 7 लेकर point देना है और 3 को 5 से divide करना है 3 divided by 5 5 से 3 को divide नहीं होगा 0 लेकर point देना है और point देकर यहां पे 0 लेना है तो 5 सिक्जा 30 माइनस करिए remainder 0 0.6 अब 0 प्लस 7 7 integer part का addition integer के साथ 7 प्लस 0 7 होगा point के बाद जो number से वो यहां पे लिखे 7.6 answer आजाएगा अब इसे और एक मेतर से समझते है 7 integer 3 by 5 अब देखें बहुत से बच्चों को confusion यह है कि 7 integer 3 by 5 में इन दो numbers के बीच में 7 और 3 by 5 इन दोनों के बीच में sin plus होता है या minus होता है तो इन दो numbers के बीच में होता है sin plus 7 integer 3 by 5 मतलब 7 plus 3 by 5 क्योंकि 7 part complete है plus अब जो next part है उसके 5 equal part करने के बाद 3 parts 3 by 5 यह कुल मिला के 7 integer 3 by 5 हो गए तो 3 by 5 मतलब 0.5 0.6 और यह plus 7 इनके addition हम करेंगे करेंगे तो answer 7.6 आ जाएगा तो next है 5 upon 12 5 को 12 से divide करना है तो हम यहाँ पर division करते हैं 5 divided by 12 अब 12 से 5 कोड़ एड नहीं होगा यह number smaller है तो 12 5 के बदले में यहाँ पर 0 लेकर point देना है और उसके बदले में यहाँ पर 0 लेना है तो 12 से 50 कोड़ एड 12 4 जा 48 subtraction करिए तो remainder 2 आ जाएगा फिर एक 0 लेना है 12 से 20 कोड़ एड 12 15 12 फिर subtraction करना है तो answer जो होगा वो 8 होगा फिर एक 0 लेना है 80 12 6 72 तो subtraction करने के बाद फिर यहाँ पर 80 minus 72 तो यह होगा 8 फिर हमें 0 लेना है 80 रहेगा अब देखी यहाँ पर 8 0 यहाँ पर भी 8 0 तो अब जो division होगा 12 6 72 फिर 72 सब्डेट करने के बाद 8 remainder फिर 80 फिर 6 तो यह जो division है 666 आगे चलता जाएगा तो 5 by 12 को हमें answer लिखना है 0.41 6 बार अब जो digit repeat हो रहा है 6 हो रहा है तो उसी के उपर ही हमें बार लिखना है 6 6 repeat हो रहा है 0.41 41 repeat नहीं होगा 6 बार 6 repeat हो जाएगा नेक्स्ट question है 22 by 7 अब 22 को 7 से रहाड करना है तो 7 तरी जा 21 subtract करिए 22 minus 21 1 remainder अब आगे डिजिट नहीं है तो हमें decimal point देना है और 1 हमें 0 लेना है तो 7 बंजा 7 subtraction 10 minus 7 3 होगा अब 1 0 हम ले सकते हैं 7 4 जा 28 माइनस करिए तो remainder होगा 2 फिर 0 लेना है 7 2 जा 14 subtraction करेंगे तो 6 1 0 हम ले सकते हैं 7 8 जा 56 subtraction करेंगे तो 4 अब जब 4 remainder तो 1 0 हम ले सकते हैं 7 5 जा 35 subtraction remainder 5 फिर 1 0 ले सकते हैं 7 7 जा 49 फिर subtraction remainder 1 तो 1 यहाँ पे remainder आ गया और यहाँ पे भी 1 remainder आ चुका था तो यहाँ पे 1 remainder आने के बाद 1 0 हम लेंगे तो यहाँ पे 10 होगा तो जैसे यहाँ पे 10 हुआ तो 7 बंजा 7 10 हम अगर लें तो यहाँ पे 7 बंजा 7 तो 7 के बाद फिर 1 1 से डिवाइड फिर 4 से डिवाइड होगा फिर 2 से होगा तो 1 से लेकर 7 तक यह जो नंबर से हैं फिर रिपीट होते जाएंगे फिर उसके बाद 1 आएगा फिर यह नंबर जो हैं वो रिपीट होते जाएंगे तो 1 लिकर हमें डॉट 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 लिकना है तो 22 बाद 7 का जो अंसर होगा 3.142857 बार अब बार किसको होगा 1 से लेकर 7 तक सभी डिजिट को बार होगा केंटी 142857 यह सभी डिजिट जो है वो बार-बार रिपीट होते जा रहे हैं नेक्स्ट क्वेशन है 4 बाई 3 अब 4 को 3 से डिवाड करना है तो 3 बन्जा 3 3 टू जा 6 ग्रेटर होता है तो 3 बन्जा 3 4 माइनस 3 बन डिजिट आगे नहीं है तो decimal point लेकरें यहां पर 0 लेना है 3 त्रीजा 9 10 माइनस 9 फिर हम 0 लें तो 3 त्रीजा 9 फिर रिमेंडर 1 फिर 0 लें तो 10 यहां पर 1 जो आ गया तो वही है मतलब वही यहां पर आ गया है तो 3 त्रीजा 3 त्रीजा यह रिपीट होता जाएगा तो 4 बाइ 3 को हमें अंसर लेकना है 1.3 बार या फिर हम ऐसे भी लेक सकते हैं 1.3 डॉट उसके उपर डॉट लेकना है तो यह भी बार ही होगा 3 बार नेक्स्ट कॉशन है 7 अपन 9 तो 7 को हमें 9 से डिवाइड करना होगा तो 7 बाइ 9 नेमेरेटर को डिवाइड से डिवाइड तो 7 अपन 9 तो 9 से 7 को डिवाइड नहीं होगा इसलिए 0 लेकर पॉइंट और यहां के यहां उसके विदल में 1 0 तो 9 7 जा 63 माइनस करिए 70 माइनस 63 7 3 एक 0 ले जीजे 9 7 जा 63 फिर सब्ट्रेक्शन फिर 7 फिर 70 9 7 से 63 तो यह रिपिट होता चला जाएगा तो 7 बाइ 9 का जो अंसर होगा वो 0.7 बार तो इस वीडियो में इतना ही अब आगे का जो वीडियो होगा उसमें हम एक जो रूल है बॉर्ड मास रूल वो हम पहले explain करेंगे फिर उसके बाद बॉर्ड मास रूल को लेकर कुछ questions है practice at 25 में तो वो हम next आने वाला जो वीडियो है उसमें हम cover करेंगे तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद करेंगे एुड़ लाद करेंगे बगळा बॉर्श करेंगे